अल्रेट गाईज तो आप लोग कैसे हैं उमीद करता हूँ कि आप सभी लोग बहुत ही ज़्यादा अच्छ हो येगा तो फ्रेंट्स आज मैं बात करने वाला हूँ लेना चाहिए या फिर नहीं लेना चाहिए सारे चीज को इसी विडियो फोलने काफर करेंगे अन्याव चैनल पेशन फोड़섯 टार्वाल इसे लडियो से सब्सकार कि आप नदेर देखने और मिलआगा यह फोन आपको देखने को मिलेगी बहुत ही बेहतरी निसका वेगन लेदर दिया गया है इसका जो साइड वाले जो फिनिस है वो आपको मेटल देखने को मिल जाती है तो ये बहुत ही ज्यादा अच्छी बात है कि मेटल का फ्रेम भी आपको देखने को मिल जाती है और आपको द support मिल जाता है, punch hold display मिलती है, और क्या चाहिए, सारे features इसके अंदर में वहर दिये गया है, साथ में IP68 का rating दिया गया है, जो क्या पानी वानी में जाते हैं, तो कोई problem आपको नहीं होने वाली है, तो ये बहुत अच्छी बात है, अब बात कर लेते performance की, तो performance को लिए करके इस phone के अंदर में जो है, वह लगया गया है, 8020 का processor जो की Dimensity Media Tech की आती है, जिसका अन्तुता है, score लगवक 7 लाग से उपर है, अगर आप इसमें gaming बगेरा करते हो, तो बहुत जादा अच्छी आप कर सकते हो, और वह भी 60fps में आराम से BGMI जैसे को थोड़ा सा भी लैक बगेरा नहीं करेगी, ये phone जो है, power आपको बहुत अच्छा मिलते है, क्योंकि ये 6NM पे ये best है, इसका processor, तो gaming बगेरा आप बहुत ही बढ़िया कर सकते हो, अब बात कर लेते हैं, इस phone की connectivity बगेरा की, तो connectivity को लेकर के इस phone के अंदर में जो आपको मिलती है, गोब सारे बेंड्स, जो है 14 बेंड्स, 5G बेंड मिल जाते है, Wi-Fi 6 मिल जाते है, Bluetooth 5.2 मिल जाता है, बाकी NFC बगेरा का भी support मिल जाता है, अब बात कर लेते हैं, इस phone की, अगर camera की, तो camera आपको back side में 2 मिल जाते है, main 50 मिया pixels with OIS, और दूसरा जो मिलते है, 13 मिया pixels with OIS मिलती है, front में आपको 32 मिया pixels का आपको camera देखने को मिल जाती है, अगर बात कर लेते हैं, पिक्चर बगेरा की, जो कि आप सभी लोगे screen पे देखी सकते हैं, और साथ ही साथ, इस phone के अंदर में आपको front में जो है, वो भी बहुत बढ़िया तो मिलती है, बट OIS होने के वज़ा से ये phone आपको बहुत ही बेहतरीन picture देती है, अगर आप कोई जूम करते हो, थोड़ा सा इस वीडियोग्राफी में, अगर कोई guitar बजा रहा है, या फिर कोई कुछ बोल रहा है, तो इसका जूम होता है, मतलब sound capacity भी जूम करके आपको देता है, तो ये बहुत ही जादा सबसे बड़ी अच्छी बात है, इसमें जूमिंग बगेरा का भी ये features मिलती है, जो कि sound को भी जूम करती है, तो ये सारे चीज़ है, बाकी इंडिस्प्ले फिंगर पिरिंट से अगर multimedia की बात कर लेता हूँ, तो multimedia में आप HDR बगेरा में content देख पाऊँगे, कोई problem आपको नहीं होने वाली है, साथ में Atmos Dolby sound भी मिलता है, जो कि एक next level उपर लेकर के जाती है, multimedia colors बगेरा बहुत ही अच्छे दिये गए है, बहुत ही सार्फ दिये गए है, साथ ही साथ इसमें जो battery मिलती है, 4400 ms का battery मिलती है, और 66 Watt का fast charging का support मिल जाता है, जिससे phone को लगवाग 20-25 मिनट में आपको फूल चार्ज हो जाती, और battery एक दिन आपको एकदम चलती ही चलती है, तो बस यही थी आज की वीडियोज, और हाँ एक चीज में बता देता हूँ, तो मैं अपना experience बता रहा हूँ, कि यह phone अगर आप लेना चाहते हो, तो definitely इस phone को, मैं अड़ी comment करता हूँ, कि आप ले सकते हो, कि यह जो phone है, total पैसा वसूल फूल है, आप इसे कह सकते हो, तो बस यही थी आज की वीडियोज कैसी लगी, आप लोग comment जरूर किजेगा, अगर वीडियोज अच्छी लगी, तो लाइक जरूर किजेगा, चैनल पर फर्स टाइम आए है, सस्क्राइब भी जरूर कर दिजेगा, तो मिलते हैं अगली वीडियोज में तब तक के लिए, गुद बाई,